मेश राशी, स्वास्थ आपका अब धीरे धीरे बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है धन की प्राप्ती होती दिख रही है और करियर में कोई छोटा मोटा परिवर्तन हो सकता है जो परिवर्तन आपके लिए लाबकारी होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90 प्रतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिशव राशी स्वास्थि का थोड़ा ध्यान रखें व्यर्थ की चिंता ना करें संतान पक्ष पर भी थोड़ा ध्यान बनाए रखना जरूरी होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी शुबरंग होगा फिरूजी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा मिथुन राशी काम के मामले में आपकी व्यस्तता रहेगी करियर में आपके उन्नती होगी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं भगवान सूर्य को अगर आप जल अरपित कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मद्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी मानसिक चिन्ताएं अब आपकी दूर होती दिख रही है धन की दशा में आपके सुधार होगा और करियर की समस्या आपकी दूर होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंग राशी धन लाब के योग बन रहे हैं संपत्ति लाब के योग भी दिख रहे हैं दूर स्थान से आपको लाब होगा भगवान सूर्य को अगर आप जल अरपित कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी अपने स्वास्त का ध्यान इस समय बनाए रखें जल्दबाजी में निर्ड़े न लें संतान पक्ष का भी ध्यान रखें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो आपके दिन के मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी शुबरंग होगा आस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा तुलाराशी अगर अविवाहित हैं तो आपका विवाह तै हो सकता है धन की स्थिती आपकी कुल मिलाकर ठीक रहने वाली है कारो बार में लाब होता हुआ दिख रहा है खाने पीने की वस्तुका अगर दान करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिश्यक्राशी काम के मामले में काफी व्यस्तता रहेगी धन की स्थिती आपकी कुल मिलाकर ठीक रहेगी संपत्ति का लाब इस समय आपको हो सकता है भगवान सूर्य को अगर आप जल अर्पित कर दे तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा धनुराशी यात्रा के योग आपके बन रहे हैं धन की प्राप्ति होती दिखाई दे रही है करियर में लाब के योग बने हुए हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी बेवजह के वाद विवाद हो सकते हैं समय लंबी यात्रा इस समय मत करिये परिवार की समस्याओं से थोड़ा बचाव करिये शान्ती रखिये किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन के मुश्किलें बहुत हद तक हल हो जाएंगी शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा कुम्बराशी धन लाब के योग बन रहे हैं करियर में आपके सुधार होगा स्वास्थ आपका ठीक बना रहेगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मीन राशी करियर की समस्या में सुधार होगा धन आसानी से प्राप्त होगा नए रिष्टे इस समय आपके बनेंगे खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है